नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है मनोज और आप लोग देख रहे हैं आपका अपना YouTube चैनल studyPoint. आज की वीडियो के अंतर्गत हम लोग बात करेंगे NCERT बेस पर्यावरण अध्ययन की। आप सभी को ज्ञात है इसकी दो वीडियो पहले आ चुकी हैं जो कि आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएंगी। तो आज हम लोग बात करेंगे चैप्टर 10 से 27 तक, क्योंकि चैप्टर 10 तक हम, अ, 9 तक हम लोगों ने कवर कर लिया है। जो भी इसमें इंपॉर्टेंट चीज़ें होंगी वो मैं आप लोगों के सामने रखने वाला हूँ। यानी कि कुछ चैप्टर ऐसे हैं 10 से लेकर 27 तक जिसमें आप लोगों को एक दो की पॉइंट नहीं मिलने वाले हैं। तो जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है उसको मैंने आप सब, आप सभी के सामने प्रस्तुत किया है। C TET, TET, super TET बाकी एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट, आ, साबित होगी। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। दोस्तों ये है आपका चैप्टर नंबर 10। इसमें आपके इंपॉर्टेंट चीज़ें ये हैं कि कर्णम मल्लेश्वरी, कर्णम मल्लेश्वरी इसके बारे में पढ़ेंगे। दोस्तों इनके बारे में हम लोग पढ़ेंगे। क्या तुमने अखबार में इनके बारे में पढ़ा है? कर्णम मल्लेश्वरी एक वेट लिफ्टर हैं, ये आंध्र प्रदेश के रहने वाली है। दोस्तों आपसे ये क्वेश्चन भी पूछ सकता है कि आ, वेट लिफ्टर जो हैं यानी कि मल्लेश्वरी कहाँ के रहने वाली हैं? ये आंध्र प्रदेश की रहने वाली हैं और इनके पापा पुलिस में हवलदार हैं। जब ये 12 वर्ष की थी तभी से वजन उठाने का अभ्यास करने लगी थी। अब वे एक बार में 130 किलोग्राम तक वजन उठा लेती हैं। और कर्णम ने भारत के बाहर 29 मेडल जीते हैं। उनकी 4 बहनें भी रोज वजन उठाने का अभ्यास करती हैं। दोस्तों चैप्टर नंबर 11 में कुछ नहीं था और चैप्टर नंबर 12 में आपका ये चीज़ें हैं कि भाई घर जो है कैसे बदल रहे हैं। यानी कि पहले मिट्टी के घर होते थे और पहले हम लोग जो है खाना भी चूल्हे पर बनाते थे। अब जो है आ, अधिकतर जो खाना बन रहा है वो गैस पर बनता है, वो भी खड़ा होकर भोजन पकाया जाता है। ठीक है, तो किस प्रकार से रोजाना जो है घर का डिजाइन चेंज हो रहा है। ठीक है, इस पार्ट में इतना ही है, इससे इससे ज़्यादा कुछ इस पार्ट में आप लोगों को देखने को नहीं मिलेगा। दोस्तों चैप्टर नंबर 13 की हम लोग बात करेंगे। इस फसल, इसमें जो होगा आपका केवल और केवल प्याज की फसल के बारे में बताया गया है। दोस्तों बीज बोए लगभग 20 दिन ही हो गए, यानी कि 20 दिन में जो है प्याज की फसल उगाती है। और साथ ही ये जो है ना खरपतवार की बात करेंगे कि हम लोग खरपतवार क्या होती है इसके बारे में जान लेते हैं। देखो आ, इसमें लिख रखा है, तुम जानते हो ना खरपतवार, तुमने किसी खेत या बगीचे में देखा होगा कि कुछ पौधे बिना बोए अपने आप ही उगाते हैं, वही होती है खरपतवार। जैसे दोस्तों आप लोग गेहूं बोते हैं तो उसमें जो है ना आपका सरसों खुद से उगाती है, तो वो क्या होती है, खरपतवार होती है। या उसके साथ ही साथ सरसों सरसों से अलावा अलावा जो है ना काफ़ी सारे पौधे यानी कि घास वगैरह उगाती है साथ ही साथ, तो उसको हम लोग खरपतवार बोलते हैं। और इसे निकलना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो सारा खाद पानी खरपतवार ही ले सकेंगी। मतलब इनको जो है निकालना ज़रूरी है, मैं यहाँ पर कह रहा हूँ निकालना ज़रूरी है, वरना देखिएगा सारी चीज़ें खाद पानी जो है ये खरपतवार ही लेते रहेंगे, बाकी जो फसल आपकी है वो आपकी आ, नहीं लेगी। ठीक है, प्याज की फसल कम हो जाएगी। देखिएगा ये आपकी खरपतवार है। चलिए इसके बाद हम लोग देख लेते हैं कोई की पॉइंट अच्छा सा इसमें है तो नहीं, तो मेरे ख्याल से तो इसमें कुछ ज़्यादा इंपॉर्टेंट और बाकी चीज़ें रखी नहीं है, क्योंकि प्याज की फसल के बारे में ही बताया गया था। आगे हम लोग बात करेंगे चैप्टर नंबर चौदह आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, इसमें हम लोग देख लेते हैं। देखो ये आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है खेड़जी। देखिए खेड़जी जो है एक आपका रेगिस्तानी इलाके में खूब पाया जाता है और इसे ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं होती है। इस पेड़ की छाल दवा के काम आती है और इसकी लकड़ी की कीड़ा भी नहीं लगता है। दोस्तों ये भी हम लोगों ने कल की वीडियो में डिस्कस कर लिया था। ठीक है दोस्तों, इसके बाद चैप्टर आएगा आपका और इसमें लिखा है, क्या तुम जानते हो या तुम जानते ही होगे कि भाई कोयल जो है बहुत मीठा गाती है, पर क्या तुम्हें पता है वह अपना घोंसला बनाती है या नहीं? दोस्तों वह कौवे के घोंसले में अंडे देती है और कौवा अपने अंडों के साथ कोयल के अंडे भी से देता है। ये आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाएगा। ठीक है, कोयल जो है अपने घोंसला नहीं बनाती है और कौवा जो होता है पेड़ की ऊंची डाल पर घोंसला बनाता है, लेकिन फाख्ता कैक्टस के कांटों के बीच या मेहंदी की मेंढक मेहंदी की मेंढ में गौरैया आमतौर पर घर में या आसपास दिखाई देती है। वह कहीं भी घोंसला बना लेती है, अलमारी के ऊपर, आईने के पीछे कहीं भी बना लेती है। ठीक है, घर की दीवार पर भी जो है ना वो अपना घोंसला बना लेती है। कबूतर भी ऐसे ही अपना घोंसला बनाता है, पुराने मकान में बनाता है, खंडर में बनाता है। बसंत गोरी जो कि गर्मी में टुक टुक करते देख आ, करके सॉरी करते रहते हैं, पेड़ के तने में गहरा छेद बनाकर उसमें अंडे रखते हैं। दोस्तों ये आपका इंपॉर्टेंट हो जाएगा कि गोरी, ठीक है, ये क्या करती है, पेड़ के तने में जो है अपना घोंसला बनाती है। ठीक, चलिए इसके बाद हम लोग बात करेंगे कि दर्जन चिड़िया जो होती है, चिड़िया का तो जैसा नाम वैसा काम, वह अपनी नकुली चोंच से पत्तों को आ, सी लेती है और उसके बीच में अपना एक थैली सा जो है ना मतलब घोंसला बना देती है और उसमें जो है अंडे देने के लिए तैयार हो जाती है। यही है उसका घोंसला। आपने देखा होगा शक्कर खोरा किसी छोटे पेड़ या झाड़ी की डाली पर अपना लटकता घोंसला बनाते हैं। उसी शाम हमने एक डाल से टंगा शक्कर खोरा घोंसला देखा। आपने देखा होगा कुछ बड़ा सा इस तरह से होता था, ठीक है, चलेगा। इसके बाद इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है यहाँ पर कि भाई क्या तुम वीवर पक्षी के में ये बता सकते हो, या मैं कह सकता हूँ क्या तुम वीवर पक्षी के बारे में यह बात जानते हो? सभी नर वीवर पक्षी अपने अपने घोंसले बनाते हैं। मादा वीवर उन सभी घोंसलों को देखती है, उनमें से जो उसे सबसे अच्छा लगता है उसमें ही वह जो है अंडे देती है। ये आपका इंपॉर्टेंट चीज़ हो जाएगी यहाँ पर, ठीक है। तो इसके बाद दोस्तों इस लेसन में कुछ इतना ज़्यादा कुछ है ही नहीं जिससे कि आप लोगों को बताया जा सके। चलिए हम लोग चलते हैं नेक्स्ट लेसन की ओर। दोस्तों इसमें आपका ये और था कि भाई गाय के आगे के दांत छोटे होते हैं, पत्तों के काटने के लिए, घास चबाने के लिए पीछे के दांत चपटे और बड़े होते हैं, और बिल्ली के दांत नुकीले होते हैं जो मांस फाड़ने और काटने के काम आता है। सांप के दांत तो यहाँ पर सांप की बात हम लोग करेंगे। सांप के दांत होते तो नकूले हैं, पर वह अपने शिकार को चबा कर नहीं खाता बल्कि पूरा निगल जाता है। गिलहरी के दांत हमेशा बढ़ते रहते हैं। ध्यान देखिए ये आपका मोस्ट हो जाएगा कि गिलहरी के जो दांत हैं हमेशा बढ़ते रहते हैं। दांतों से काटने और कुतरने के कारण इनके दांत घिसते रहते हैं। ठीक, चलिए हम लोग चलते हैं नेक्स्ट चैप्टर की ओर। दोस्तों इसके बाद आपका आता है मोस्ट इंपोर्टेंट पार्ट। क्या तुम जानते हो ऑस्ट्रेलिया में एक पेड़ पाया जाता है जिसका नाम है रेगिस्तानी ओक। यहाँ पर देखिएगा क्वेश्चन आपका बहुत शानदार जबरदस्त है, क्योंकि <clears throat> दोस्तों अगर इस पेड़ का नाम है रेगिस्तानी ओक तो हमारे दिमाग में ये चीज़ आती है कि क्या ये रेगिस्तान में पाया जाता है? नहीं, बिल्कुल नहीं। ये आपका ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है और इसकी जो ऊंचाई है तुम्हारी क्लास की दीवार के लगभग होती है, यानी कि जो कितना बड़ा क्लास होती है, ये इतनी ऊंचाई होती है उससे बड़ी होती है, यानी कि जितना बड़ा वृक्ष होता है उससे दुगनी इसकी जड़ें होती हैं। जड़ों की अगर मैं बात करूंगा, पत्तियां बहुत ही कम होती हैं। अंदाज़ा लगाओ इसकी जड़ें ज़मीन में कितनी गहरी जाती होंगी। सोचो यदि ऐसा ऐसा तीस पेड़ ज़मीन पर लाइन से लिटा दिए जाएं, उस लंबाई तक ज़मीन में गहरी जाती हैं, जिस, या मैं कह सकता हूँ कि यहाँ पर जो कहने का मतलब सीधा सीधा ये है, जितना बड़ा आपका वृक्ष होता है उसकी जो जड़ें हैं उससे दुगनी बड़ी होती हैं। तो यहाँ पर देखिए यही चीज़ कही गई है कि सोचो यदि ऐसा तीस पेड़ ज़मीन पर लाइन से लिटा दिए जाएं, उस लंबाई तक ज़मीन से या ज़मीन में गहरी जाती है आ, इस पेड़ की जड़ें, जब तक कि पानी तक न पहुंच जाए। यह पानी पेड़ के तने में जमा होता रहता है। उस इलाके में रहने वाले लोग यह बात जानते थे। जब कभी इस इलाके में पानी नहीं होता तो वहाँ के लोग इसके तने के अंदर पतला पाइप डालकर पानी निकाल लेते हैं या निकाल लेते थे। ठीक है, दोस्तों ये भी आपका मोस्ट इंपोर्टेंट पार्ट बन जाएगा अध्यापक के लिए जो लिखा हुआ है। देखो माघ बिहू 14 और 15 जनवरी असमिया कैलेंडर के दसवें दिन दसवें महीने बाघ की प्रथमा एवं द्वितीय तिथि को मनाया जाता है। पहले दिन को ऊरका कहते हैं। इस दिन अस्थायी शेड यानी कि छप्पर बनाते हैं जिसे भोला घर कहते हैं और सामूहिक भोज का आयोजन होता है। बोरा असम में खाया जाने वाला चावलों की एक किस्म है। ध्यान रखिएगा बोरा जो है वो कहाँ पर खाया जाता है? असम में खाया जाता है और ये चावल की एक किस्म है। और चावलों की ये जो है आपकी बहुत इंपॉर्टेंट किस्म है जो पकने के बाद चिपचिपे हो जाते हैं। बच्चों को नक्शे में असम ढूँढने के लिए प्रेरित करें। ये देखिएगा अध्यापक के लिए कार्य है। यहाँ से दोस्तों एक क्वेश्चन आप लोगों को भी बताना है। मिड डे मील की अगर हम लोग बात करेंगे तो हमारे देश के बहुत से बच्चों को भेज भरपेट भोजन या खाना नहीं मिलता। इनमें से कई बच्चे तो स्कूल बिना कुछ खाए जाते हैं। खाली पेट होने के कारण पढ़ाई में ठीक से मन भी या ध्यान भी नहीं लगता है। तो दोस्तों कक्षा एक से आठ तक के लिए जो है मिड डे मील दिया जाता है। अब ये मिड डे मील जो है किस सन में स्टार्ट हुआ, ठीक है, कब ये स्टार्ट हुआ वो आप लोगों को कमेंट सेक्शन में बताना है। तो इस वीडियो में हम लोग यही बात करेंगे, आगे की वीडियो जारी रहेगी नेक्स्ट पार्ट में। Thank you so much, bye bye.